हेलो फ्रेंड्स, आज का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, एक ट्रेन 300 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 15 सेकेंड में पार करती है तथा एक खंभे को 6 सेकेंड में पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई तथा चाल ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि प्लेटफार्म और खंभा क्या होता है। प्लेटफार्म जो होता है उसकी कुछ लंबाई होती है, ठीक है, जो यहाँ पे दिया हुआ है 300 मीटर। लेकिन अगर यहाँ पे एक खंभा हो तो खंभे की लंबाई, ऊंचाई तो होती है इसकी, बट इसकी लंबाई जीरो के इक्वल होती है, यानी कि लगभग एक मीटर से भी कम होती है, तो उसको हम क्या मान लेते हैं, नगण्य मान लेते हैं, ठीक है। यानी इसकी जो लंबाई है इसको हम जीरो मीटर मान लेते हैं, ठीक है, और तब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो क्या पूछा गया है इसमें, ट्रेन की लंबाई तथा चाल ज्ञात कीजिए। तो लिखेंगे, माना ट्रेन की लंबाई बराबर x मीटर, ठीक है। अब लिखेंगे चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, ठीक है। तो दूरी कितनी हो रही है, अगर यह प्लेटफार्म को मान लीजिए अगर ट्रेन है, अगर यह ट्रेन है और यह ट्रेन इस प्लेटफार्म को पार कर रही है, तो पार करने का मतलब कि इसकी ये दूरी भी तय करेगी और अपनी जो लंबाई है उसको भी जब तय करेगी तब जाकर के इस प्लेटफार्म को पार करेगी। यानी कि जो दूरी है वह ट्रेन की लंबाई और प्लेटफार्म की दूरी दोनों जुड़ जाएगी, ठीक है। तो प्लेटफार्म की लंबाई कितना है, 300 मीटर, और प्लस ट्रेन की लंबाई क्या माने है, एक्स मीटर, बटा समय कितना लग रहा है, 15 सेकेंड। तो यहाँ लिखेंगे 15 सेकेंड, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट। फिर से दूसरी चाल, मतलब कि अगर ट्रेन चल रही है तो प्लेटफार्म को पार करने के लिए जो चाल है उसी चाल से वह क्या कर रही है, खंभे को भी पार कर रही है। तो अब खंभे के लिए क्या होगा, फिर से वही होगा, दूरी बटा समय, ठीक है। तो यहाँ पर दूरी कितनी हो रही है, खंभे को पार करने का मतलब खंभे की लंबाई क्या हो जाएगी, जीरो प्लस ट्रेन अपनी लंबाई तो पार करेगी ही, तो ट्रेन का मान क्या हो गया, एक्स बटा समय कितना लग रहा है, छः सेकेंड। तो यहाँ लिख लेंगे बट्टे में छः, समीकरण नंबर दो।
अब ये दोनों चाल एक समान है, क्यों? क्योंकि ट्रेन एक ही समान चाल से चल रही है, तो ये दोनों चाल का जो मान होगा क्या होगा? बराबर होगा। यानी कि समीकरण एक और समीकरण दो दोनों के मान क्या होंगे? एक बराबर होंगे। तो लिखते हैं समीकरण एक व दो की तुलना करने पर, तो अगर हम तुलना करते हैं तो 300 प्लस एक्स बटा 15 सेकेंड बराबर हो जाएगा जीरो प्लस एक्स बटा छः सेकेंड। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा एक्स का मान निकल जाएगा। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो तिर्यक गुणा करेंगे, ठीक है, यानी कि 300 प्लस एक्स में 6 का गुणा होगा, 300 प्लस एक्स में गुणा होगा 6 का, और 0 प्लस एक्स में 15 का गुणा होगा। ठीक है, तो 15 गुणा करेंगे, 15 गुणा जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और 15 गुणा एक्स में करेंगे कितना आएगा? 15 एक्स, और यहाँ पे 6 का इसमें गुणा करेंगे तो 300 में गुणा करेंगे छः तिया अट्ठारह सौ प्लस छः का गुणा एक्स में करेंगे क्या होगा? छः एक्स। अब इस छः एक्स को दूसरे साइड में लाएंगे, पंद्रह एक्स माइनस छः एक्स, इधर कितना बच जाएगा? अट्ठारह सौ। पंद्रह में छः निकल कितना बचेगा? नौ एक्स का मान हो गया अट्ठारह सौ। तो x का मान कितना होगा? नौ का गुणा इसमें आकर भाग हो जाएगा, यानी कि अट्ठारह सौ बट्टा नौ। तो अट्ठारह सौ में जब नौ का भाग देंगे कितने बार में कटेगा? नौ दूना अट्ठारह, यानी कि x का मान कितना आ गया? दो सौ। और x क्या था? ट्रेन की लंबाई, यानी कि ट्रेन की लंबाई कितनी हो गई? दो सौ मीटर। ये हो जाएगा आंसर। अब निकालना है चाल, तो चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय। तो दूरी कितनी थी? अगर मान लीजिए अगर वह खंभे को पार कर रही है तो खंभे की लंबाई क्या थी? जीरो प्लस एक्स, तो एक्स का मान कितना है? दो सौ, यानी कि ट्रेन की दूरी बटा समय कितना लगा था? छः सेकेंड। तो अगर दो सौ को छः से भाग देते हैं तो क्या मिलेगा?
दो सौ बटा छः मीटर प्रति सेकेंड। इसको अगर हम किलोमीटर प्रति घंटा में बदलते हैं, क्योंकि जो ट्रेन की चाल होती है वह किसमें होती है, किलोमीटर प्रति घंटा में, ठीक है। तो दो सौ बटा छः में अगर अट्ठारह बटा पाँच का गुणा कर दें तो ये बदल जाता है किलोमीटर प्रति घंटा में, ठीक है। तो काटेंगे इसको छः तिया अट्ठारह और पाँच से काटेंगे पाँच चौके बीस, ये जीरो है यहाँ पे आ जाएगा। क्या बच गया, चालीस और गुणा तीन, चालीस गुणा तीन बराबर एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो जाएगा हमारा आंसर।